हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, प्रकाश, छाया और परावर्तन। काफ़ी महत्वपूर्ण है कक्षा छवीं के छात्रों के लिए, जिनके जो है विज्ञान है, और ये विज्ञान का जो अध्ययन है प्रकाश, छाया और परावर्तन काफ़ी महत्वपूर्ण है। लाइट शेडो एंड रिफ्लेक्शन, इसमें जो हम आज करेंगे एमसीक्यू करेंगे, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और ये आपके समक्ष जो होगा हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में रहेगा, तो हर एक बच्चों के लिए महत्वपूर्ण ये बन जाता है। इसमें हम एमसीक्यू के अंतर्गत हर एक बात को एनालाइज करेंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये लाइट शेडो और रिफ्लेक्शन चैप्टर जो है एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस के अंतर्गत है, तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। अगर आप अच्छे अंक प्राप्त करना चाहते हो तो हर एक एमसीक्यू जो है अच्छे से समझिए, देखिए और कॉपी पर नोट कीजिए। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ टॉपिक क्या आया है। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, प्रकाश, छाया और परावर्तन। प्रकाश, छाया, परावर्तन जो है कक्षा छवीं के विद्यार्थियों के लिए है और ये जो है विज्ञान का अध्ययन है। लाइट शैडो एंड रिफ्लेक्शन ये एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पे आधारित है। यहाँ पर जो है हम एमसीक्यू करने जा रहे हैं वो एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पे आधारित है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। इसमें हम एमसीक्यू के अंतर्गत हर एक क्वेश्चन को एनालाइज करेंगे, समझेंगे, जानेंगे और विचार करेंगे और देखेंगे कि इस क्वेश्चन में क्या विशेषता है और समझेंगे। देखा जाए तो यहाँ हमारा क्वेश्चन आया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है, छाया का आकार किस पर निर्भर करता है? छाया का आकार किस पर निर्भर करता है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। The shape of the shadow depend upon the, you know that question is interesting, the shape of shadow depend upon the. तो यहाँ पर ऑप्शन है वस्तुओं के आकार पर, बी कहता है वस्तु के आकार पर। यानी देखा जाए तो यहाँ पर shape of the object, size of the object, यहाँ पर आकार आकार इसलिए हो गया क्योंकि शेप का मतलब भी होता है आकार और जो साइज का मतलब भी होता है आकार, तो इस वजह से यहाँ वस्तु वस्तु पे हो गया है।
तो कंफ्यूज मत होना, ऊपर वाला जो है शेप के लिए है, नीचे के लिए जो है साइज के लिए है। और सी कह रहा है प्रकाश के स्रोत का आकार, डी कहता है स्रोत प्रकाश के रंग। तो देखा जाए तो ऑप्शन ए और बी जो है दोनों एक ही बात पर रिप्रेजेंट करता है, लेकिन हमारा आंसर जो होगा शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट, यानी वस्तु के आकार पर। ठीक है, ए ऑप्शन आपका सही जाएगा। ठीक है, ऐसे तो अगर देखा जाए तो दोनों ऑप्शन एक जैसे ही हैं, तो दोनों ऑप्शन ही हो सकते हैं सही, लेकिन मैंने इसलिए आपको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है कि वस्तु का आकार का मतलब होता है शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट, और वस्तु का जो आकार दूसरा दिया हुआ है साइज ऑफ द ऑब्जेक्ट. तो इसका मतलब सिर्फ आपको दिमाग में होना चाहिए कि शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट पे जो है डिपेंड करता है। तो ए ऑप्शन आपका सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है कि सूर्य के पिन होल छवि है। देखिए सूर्य की जो पिन होल होती है उसका छवि किस प्रकार की होती है, तो यही हमसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है कि सूर्य के पिन होल जो होती है उसकी छवि क्या होती है। The pin hole image of the sun is, the pin hole image of the sun is, अगर ऑप्शन पर हम ध्यान करें तो कहते हैं वो गोलाकार हो सकता है, बी कहता है वो लंबा हो सकता है, सी कह रहा है कभी लंबा कभी गोलाकार, और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन साफ है, सूर्य के पिन होल की छवि कैसी होती है। तो देखा जाए तो गोलाकार जो है सूर्य के पिन होल होती है, यानी देखा जाए तो ऑप्शन ए आपका सही है। सूर्य के पिन होल जो होती है उसकी छवि जो बनती है वो गोलाकार बनती है, ऑप्शन ए आपका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है किसी वस्तु की छाया है। देखिए किसी वस्तु की छाया होती है उस किस प्रकार की बनती है। क्वेश्चन बहुत क्लियर है कि किसी वस्तु की छाया हमें कैसा नजर आता है। The shadow is on object is, shadow of on object is. Option पर अगर हम ध्यान दें तो कहता है अंधेरा बनता है, बिल्कुल काला बनता है। बी कहता है नीला बनता है, सी कहता है लाल बनता है, और डी कहता है वस्तु के रंग पर निर्भर करता है। मान लीजिए अगर आप लाल, अगर आपको आपने लाल कपड़ा पहन रखा है तो क्या आपका शेडो लाल बनता है? कभी आपने आजमा के देखा है? तो आप बाहर जाइए, सूर्य के प्रकाश के सामने खड़ा होइए और देखिए कि आपका छाया किस प्रकार का बनता है, कैसा बनता है, उसका रंग कैसा होता है। तो देखा जाए तो क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है कि किसी वस्तु की छाया जो होती है वो काला होती है, यानी कोई रंगीन नहीं बनती है। शेडो का जो बनता है वो काला बनती है, यानी ऑप्शन आपका ए सही है। किसी वस्तु की छाया जो है हमेशा अंधेरा या काला ही बनेगी। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है, छाया की स्थिति बदलती रहती है। देखिए, छाया की जो स्थिति होती है किन कारणों से बदलती है। क्वेश्चन काफ़ी आसान है, छाया की स्थिति किसके कारण बदलती है। The position of the shadow changes with, the position of the shadow changes with. देखा जाए तो ऑप्शन है प्रकाश के स्रोत की स्थिति के कारण, बी कहता है प्रकाश स्रोत की गति के कारण, और डी इन दोनों ए और बी के कारण होता है, या डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन साफ है कि छाया की स्थिति बदलती रहती है। देखिए दोस्तों, छाया की स्थिति जो होती है बदलना एक स्वाभाविक बात है। जैसा प्रकाश पड़ेगा, जैसा प्रकाश की गति रहेगी तो उस पर निर्भर करता है। मान लीजिए अगर आप देखते हो जब रात्रि मैच होता है, रात में मैच होता है, तो टीवी पे देखते हो कि जो प्लेयर के छाया होते हैं चारों तरफ उसके शैडो दिखाई देते हैं, लेकिन वही दिन में होता है तो शैडो जो है लंबे लंबे बड़े बड़े नज़र आते हैं, अगर ऑपोजिट साइड हो सन तो। तो यही बात यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि छाया की स्थिति बदलती रहती है। तो देखा जाए तो प्रकाश स्रोत की स्थिति के कारण भी बदलती है और प्रकाश स्रोत की गति के कारण भी बदलती है। तो इसका मतलब ये दोनों आंसर सही है, तो इसका मतलब ऑप्शन सी आपका सही जाएगा कि दोनों ए और बी जो है आपके सही हैं और आप सी ऑप्शन के साथ यहाँ जा सकते हो। तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि जब कोई पारदर्शी वस्तु, जब कोई पारदर्शी वस्तु प्रकाश के रास्ते में आती है तो वह बनता है। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन तो साफ है यहाँ कि जब कोई पारदर्शी वस्तु प्रकाश के रास्ते में आती है तो यह बनता है। क्या बनता है? When an opaque object come in the way of the light, it's a make. When an opaque object come in the way of the light, it's a make. क्या उसका एक छाया बनता है, या भी एक रंगीन छवि बनती है, या सी एक काली और सफ़ेद छवि बनती है, या डी कोई छवि बनती ही नहीं है। तो देखा जाए जब कोई पारदर्शी वस्तु प्रकाश के रास्ते में आती है तो हमेशा छाया बनता है। अगर आप प्रकाश के रास्ते में आओगे तो छाया ही बनेगी, रंगीन छवि तो बनती नहीं है, काले सफ़ेद तो बनेगी नहीं, और छवि न बनने की बात तो होगी नहीं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए सही है, एक छाया बनेगा, ऑप्शन ए के साथ आप जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है पानी में बनी छवि। पानी में जो छवि बनती है वो किस प्रकार की होती है? कभी आपने देखा है पानी में इमेज? कई बार आप जो है कार्टून देखते हो, कार्टून में जो है अगर मोगली देखते होगे तो देखते हो उसमें छाया जो होता है पानी में बनती है। वो लोग अपने शकल जो है पानी में देखते हैं तो उनका इमेज कैसा बनता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है। The image formed in a water is, the image formed in a water, क्या इमेज उल्टा बनता है या बी सीधा बनता है या सी लंबा बनता है या डी कम हो गया है। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो आंसर अगर हम नज़र करें तो ऑप्शन जो है बी सही है।
पानी में जो बनती है छवि वो हमेशा सीधा होता है। पानी में बनने वाले इमेज को जो है सीधा होती है, इसलिए आपका बी ऑप्शन आपका सही है। यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन है दर्पण किसका उदाहरण है? जो दर्पण आप लोग देखते हो घरों में, मिरर देखते हो, वो किसका उदाहरण है? The mirror is an example of, the mirror is example of, क्या वो पारदर्शी वस्तु का एग्जाम्पल बताता है, या बी अपारदर्शी का बताता है, या सी पारभासी का बताता है, या डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन साफ है कि दर्पण किसका उदाहरण होता है दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए दर्पण जो होता है अपारदर्शी वस्तु का होता है, इसे इंग्लिश में हम क्यूब इमेज कहते हैं, क्यूब ऑब्जेक्ट कहते हैं, यानी बी ऑप्शन आपका सही है कि दर्पण है एक अपारदर्शी वस्तु का उदाहरण है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि पारभासी वस्तु का उदाहरण कौन है? पारभासी वस्तु का उदाहरण कौन है? यानी देखा जाए क्वेश्चन है which is an example of translucent object, which is an example of translucent object. Option है एक पतली कांच की सीट, बी एक पतली कागज की सीट, सी एक पतली लोहे की चादर, डी एक पतली लकड़ी की चादर। तो देखा जाए पर पारभासी, पारभासी का मतलब होता है जो हम आर पार जो है क्लियर रूप से न देख सके। तो कांच के सीट में तो आप जो है आर पार देख सकते हो, ठीक है, लेकिन एक पतली लकड़ी के चादर में नहीं देख सकते, न एक पतली लोहे की चादर में आप क्लियर देख सकते हो। तो इसका मतलब देखा जाए तो आंसर बी है, एक पतली कागज के सीट। एक पतली कागज की सीट जो होती है एक तरह का पारभासी वस्तु का उदाहरण है, यानी ऑप्शन आपका बी यहाँ पर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी एक चमकदार वस्तु है? निम्नलिखित में से कौन सा जो है एक चमकदार वस्तु है? क्वेश्चन साफ है, which of the following is the luminous object, which of the following is the luminous object. Option है पेंसिल, बी कह रहा है चेयर कुर्सी, सी कह रहा है रवि यानी सन यानी सूर्य, डी कह रहा है टेबल। तो इसमें से कौन सी जो है एक चमकदार वस्तु है? देखिए दोस्तों, पेंसिल तो चमकदार नहीं होती है, चेयर भी साइन कभी नहीं करता है, टेबल तो करता ही नहीं है, और सन जो है हमेशा चमकता रहता है ऊपर। तो इसका मतलब रवि यानी सन जो है सूर्य, ये ऑप्शन आपका सही है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है, वो वस्तु जो प्रकाश को अपने से होकर गुजरने देती है क्या कहलाती है? वो वस्तु जो प्रकाश को अपने से होकर गुजरने देती है क्या कहलाती है? The object which is allow to light to pass through them are called. The objects which allow light to pass through them are called. यहाँ देखा जाए तो ऑप्शन पे हम गौर करें तो ए है पारदर्शी, ऑप्शन डी है, बी है अपारदर्शी, ऑप्शन सी है पारभासी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि वो वस्तु जो प्रकाश को अपने से होकर गुजरने देती है क्या कहलाती है। तो देखा जाए दोस्तों उसको हम ट्रांसपेरेंट कहते हैं, यानी पारदर्शी। ऑप्शन ए आपका सही है, पारदर्शी जो अपने में से प्रकाश को गुजरने देती हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आया है, क्वेश्चन है कि वायु है। देखिए वायु है क्या, आखिर वायु को हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर इस चैप्टर के अंतर्गत, लाइट शेडो और रिफ्लेक्शन के अंतर्गत हम वायु को क्या नाम कर सकते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन क्लियर है कि एयर is, option देखिए क्या हो, हवा जो है पारदर्शी है, बी कह रहा है पारभासी है, सी कह रहा है ये दोनों ही है, और डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन यहाँ पर काफ़ी क्लियर है, समझ वाली है कि वायु क्या है। अगर आप क्या वायु को देख सकते हो? नहीं, वायु को देखना संभव नहीं है। वायु को ना तो हम छू सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, सिर्फ हम वायु को महसूस कर सकते हैं। तो इसका मतलब वायु जो हुआ ट्रांसपेरेंट हुआ, यानी ऑप्शन ए पे आप जा सकते हो कि वायु जो है एक पारदर्शी है, इसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, देख नहीं सकते, हम आर पार देख लेते हैं। तो एक तरह से ए ऑप्शन आपका सही है, जो है वायु जो है एक पारदर्शी है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ ही गया है। देखिए क्वेश्चन है, कांच की सीट है, जो कांच की सीट होती है आपको यहाँ पर इस चैप्टर के अंतर्गत उसको किस कैटेगरी में रखोगे? यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें से किस कैटेगरी में रखोगे? द क्वेश्चन है यहाँ, glass sheet is on, glass sheet is on means, और ऑप्शन है यहाँ, क्या कांच की सीट एक पारभासी वस्तु है, या बी अपारदर्शी वस्तु है, या सी पारदर्शी वस्तु है। तो देखा जाए तो डी कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये आपको पता होना चाहिए कि कांच के सीट से जो है हम आर पार देख सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये एक ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट है। तो ट्रांसपेरेंट को हम हिंदी में क्या कहते हैं, पारदर्शी। तो सी ऑप्शन आपका सही है, सी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो कि कांच की सीट जो है एक पारदर्शी वस्तु है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है, प्रकाश अंदर यात्रा करता है। देखिए, प्रकाश कैसे यात्रा करता है, उसका कैसा पथ होता है, प्रकाश जो होती है किस प्रकार से जो है अपना यात्रा पूरा करता है, क्योंकि देखिए सूरज उदय होती है और सूरज के उदय जो है हम तक पहुंचती है, तो वो किस प्रकार जो है अपना रास्ता तय करती है, उसका रास्ता जो है किस प्रकार की होती है। तो क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि प्रकाश कैसे यात्रा करती है। The light travel in, the light travel in से यह ऑप्शन एक घुमावदार रेखा की तरफ गति करती है, बी कहता है एक इच्छित तरीके से गति करती है, सी कहता है एक सीधा रेखा से गति करती है, या डी कहता है एक जिग जैग यानी टेढ़ा मेढ़ा रास्तों को तय कर कर हम तक पहुंचती है। तो क्वेश्चन तो बहुत ही क्लियर है कि प्रकाश की यात्रा कैसी होती है। तो मैं आपको बता दूं, प्रकाश की यात्रा जो होती है एक सीधी रेखा पे होती है, यानी जैसे सन उगता है हम तक सीधी रेखा में जो है प्रकाश हम तक पहुंच जाती है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही है, सी ऑप्शन के साथ आप जा सकती हो। कि किस प्रकार की वस्तु प्रकाश को अपने से होकर गुजरने नहीं देती है। देखिए वो कौन वस्तु है जो अपने अंदर से प्रकाश को गुजरने नहीं देते हैं, उसको हम साइंस के लैंग्वेज में क्या नाम देते हैं। ये तीन चार ऑप्शन है, इनमें से क्या कहते हैं हम। This type of the object do not allow light to pass through them. You know that question is very interesting. Which types of the object do not allow light to pass through them. देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन पे हम बात करें तो ए कह रहा है पारदर्शी, ऑप्शन बी कह रहा है पारभासी, ऑप्शन सी कह रहा है अपारदर्शी, या डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण है कि किस प्रकार की वस्तु प्रकाश को अपने से होकर गुजरने नहीं देती है। तो आपको पता होना चाहिए अब क्विक होती है जो अपने अंदर से प्रकाश को गुजरने नहीं देती है, लेकिन उसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, हम उसको हिंदी में अपारदर्शी कहते हैं, यानी सी ऑप्शन आपका सही है, अपारदर्शी वस्तु कहते हैं, यहाँ सी सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। तो जैसा कि क्वेश्चन आपके समक्ष आ ही गया है, देखिए क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत है। क्वेश्चन बहुत ही क्लियर है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है प्रकाश का स्रोत है, नेचुरल स्रोत यानी प्राकृतिक। Which of the following is the natural source of light, natural source of light. Option है क्या बिजली के बल्ब जो है नेचुरल सोर्स का लाइट है, या रवि। रवि का मतलब दोस्तों यहाँ होता है सन यानी सूर्य। सी कह रहा है ट्यूबलाइट, डी कह रहा है चंद्रमा। देखिए आप सोचिए, सोचते होंगे कि चंद्रमा भी हो सकता है, लेकिन आपको मैं बता दूं चंद्रमा का अपना स्वयं का लाइट नहीं होता है। चंद्रमा जो होती है सूरज से अपना प्रकाश अर्जित करती है। इसलिए प्राकृतिक रूप से देखा जाए तो चंद्रमा को अपना जो है प्राकृतिक रोशनी नहीं होती है, बिजली के बल्ब की भी नहीं होती है, ट्यूबलाइट की भी नहीं होती है। सन ही एक ऐसा है जिसका अपना स्वयं का लाइट होती है और इवन तारे को भी होती है। अगर तारा ऑप्शन यहाँ पर होता तो हम स्टार पे भी जाते, क्योंकि तारे का और जो है सन का अपना स्वयं का लाइट होता है और इसे हम प्राकृतिक स्रोत कहते हैं। प्रकाश का प्राकृतिक स्रोत के रूप में होता है। तो यहाँ ऑप्शन आपका बी जाएगा रवि, क्योंकि सन को भी हम रवि भी कहते हैं, सूर्य को रवि के नाम से भी हम जानते हैं, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही जाएगा। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि जिस वस्तु का अपना प्रकाश नहीं होता है उसे हम क्या कहते हैं। देखिए, जिस वस्तु का अपना प्रकाश नहीं होता है हम उसे क्या कहते हैं। The object which does not be have a light to be its own is. The object which does not have a light of its own is. क्या हम उसको चमकदा, चमकता हुआ दर्पण कहते हैं जिसका अपना प्रकाश नहीं होता है? क्या बी प्रकाश बल्ब कहते हैं, या सी सितारा कहते हैं, या डी जलती हुई माचिस की डिब्बी को कहते हैं? क्वेश्चन बहुत ही क्लियर है कि जिस वस्तु का अपना प्रकाश नहीं होता। देखा जाए दोस्तों, अगर हम यहाँ पर चमकता हुआ दर्पण की बात करें तो चमकता हुआ दर्पण का अपना कोई प्रकाश नहीं होता है, ठीक है। वो उस पर जब राइट लाइट पड़ती है तब वो जो है शीशा चमकती है। प्रकाश बल्ब की बात करें तो प्रकाश बल्ब का अपना जो है प्रकाश होता है, और मैंने अभी बताया भी था कि तारे का भी अपना स्वयं का प्रकाश होता है। तारा और सन जो होता है अपने स्वयं के प्रकाश से ही चमकता है। जलती हुई माचिस का भी अपना प्रकाश होता है। तो हमसे यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया है कि प्रकाश नहीं होता है, तो इसका मतलब ऑप्शन ए सही जाएगा, चमकता हुआ दर्पण। चमकता हुआ दर्पण का अपना प्रकाश नहीं होता है, वो किसी भी लाइट से चमकता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, एक खगोलीय पिंड की छाया का दूसरे खगोलीय पिंड पर बनना क्या कहलाता है? क्वेश्चन बिल्कुल साफ है, एक खगोलीय पिंड की छाया का दूसरे खगोलीय पिंड पर बनना क्या कहलाता है? The formation of shadow of the one or celestial body on the other is known as. The formation of shadow of the one celestial body on the other is known as. क्या हम उसको छवि कहते हैं यानी इमेज? क्या बी हम प्रतिबिंब कहते हैं रिफ्लेक्शन? क्या सी हम ग्रहण कहते हैं, या डी इनमें से कोई नहीं? मैं आपको एक बात बता दूं कि एक खगोलीय पिंड की छाया अगर दूसरे पिंड पे पड़ता है तो लोग बहुत ही भयभीत हो जाते हैं। और आज आधुनिक युग में, युग में भी ऐसे देखने को हमें मिलता है कि जब एक खगोलीय पिंड का छाया दूसरे पिंड पे पड़ता है तो लोग बहुत भयभीत हो जाते हैं, बहुत ही सिस्टमेटिक रूल रेगुलेशन चलाने लगते हैं। तो आपको थोड़ा अंदाज़ा लग गया होगा कि मैं यहाँ पर सूर्य ग्रहण और चंद्रमा ग्रहण इसकी बात कर रहा हूँ।
क्योंकि जब एक खगोलीय पिंड का छाया दूसरे पिंड पे पड़ता है तो उसे हम ग्रहण कहते हैं। ठीक है, मैं क्या कहते हैं उसको? ग्रहण। तो यहाँ पर ऑप्शन जो है सी सही जाएगा कि हम इसको एक्लिप्स कहते हैं, यानी ग्रहण। तो इसी ऑप्शन आपका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि समतल दर्पण पर पड़ने वाली प्रकाश की किरण क्या कहलाती है? समतल दर्पण पर पड़ने वाली प्रकाश की किरण क्या कहलाती है? तो क्वेश्चन इज क्लियर है। The ray of light that fall on a plane mirror is called. The ray of light that falls on a plane mirror is called. Option यह है, क्या हम उसको परावर्तित किरण कहते हैं या बी घटना किरण कहते हैं, या सी दोनों ए और बी कहते हैं, या डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि समतल दर्पण पर पड़ने वाली प्रकाश की किरण क्या कहलाती है। क्या हम कहते हैं? हम उसको जो है इंसिडेंट रे कहते हैं। क्या कहते हैं? इंसिडेंट रे। तो इंसिडेंट रे को हम क्या कहेंगे? घटना किरण यानी अपरिवर्तित किरण। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका सही जाएगा, इंसिडेंट रे यानी अपरिवर्तन किरण यानी घटना किरण। तो देखा जाए बी ऑप्शन आपका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि जब कोई प्रकाश किरण समतल दर्पण की सतह से टकराकर वापस लौटती है तो उसे दर्पण कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? जब कोई प्रकाश किरण समतल दर्पण की सतह से टकराकर वापस लौट जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? When a light ray return back after the striking their surface of the plane mirror is called, it's called. तो देखा जाए जब कोई प्रकाश किरण समतल दर्पण की सतह से टकराकर वापस आती है तो उसे हम परावर्तित किरण कहते हैं, यानी ऑप्शन ए आपका सही है, परावर्तित किरण। ऑप्शन ए सही, परावर्तित किरण। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है कि सितारा है। देखिए सितारा क्या है, यानी स्टार क्या होती है, स्टार को आप किस प्रकार से देखते हो, क्या समझते हो? तो क्वेश्चन तो साफ ही है कि सितारे हैं, ठीक है। क्या एक चमकदार है, क्या बी गैर चमकदार है, सी इसमें से इन दोनों है, इनमें से कोई नहीं। देखिए अगर मैं आपको बात बताऊं तो तारे जो होते हैं रात में चमकते हैं, ये तो आपको पता ही होगा, तारे टिमटिमाते हैं और तारे का <laughs> अपना एक प्रकाश होता है, तारा का जो होता है अपना एक प्रकाश होता है। तो इसका मतलब ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन ए होगा कि तारे जो है एक चमकदार ग्रह है, चमकदार एक चीज़ है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी आप ए ऑप्शन चमकदार यानी लुमिनस पे जा सकते हो, ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, लुमिनस यानी चमकदार। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है एटोर्चिसा। एटोर्चिसा होती क्या है? ठीक है, अचोटीसा जो होती है एक तरह का जो है चमकदार वस्तु होती है जो काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। और टीसा जो होती है उसका अपना प्रकाश होता है और काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो यहाँ ऑप्शन भी कुछ इसी तरह के सारे कर रहे हैं कि ए कह रहा है चमकदार, बी कह रहा है गैर चमकदार, सी कह रहा है दोनों ही होता है, या डी इनमें से कोई नहीं। तो ऑटोचिसा क्या होती है? तो देखा जाए ऑटोचिसा जो होती है एक लुमिनस ऑब्जेक्ट होती है, यानी एक चमकदार वस्तु होती है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन कुछ ऐसे होते हैं जो आपको समझ से परे होते हैं और इसका कारण कहीं ना कहीं बनता है कि आप अपने एनसीईआरटी बुक को फॉलो नहीं करते हो, आप अपने एनसीईआरटी के जो है हर एक लाइन नहीं पढ़ते हो। और यहाँ पर Tripan study centre ने हर एक लाइन जो है आपके एनसीईआरटी से उठाया है, जो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बना देता है। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ये एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस के अंतर्गत है, तो ये और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। तभी मैं हमेशा कहता हूँ ना कि जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, जिससे दूसरे बच्चों का भी केयर हो, लेकिन आप लोग ऐसा नहीं करते हो जो गलत है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अदृप्त वस्तु है? अदृप्त का मतलब दोस्तों ये होता है नॉन लुमिनस, यानी जो चमकदार नहीं होता है। समझ में आया आपको क्वेश्चन डायरेक्टली कि निम्नलिखित में से कौन सी अदृप्त, अदृप्त का मतलब जो चमकदार नहीं होता है। Which of the following is a non luminous object? Which of the following is a non luminous object? ये कह रहा है मसाल, मसाल का मतलब यहाँ पर टॉर्च के लिए ली गई है। बी कहता है सन, सी कहता है बिजली की रोशनी और डी कह रहा है चेयर। तो इसमें से एक अदृप्त वस्तु कौन सी हो सकती है? देखिए, अगर टॉर्च की बात करें तो टॉर्च जो है चमकती है, और सन की बात करें तो वो भी चमकती है, और बिजली की रोशनी की बात करें तो उसका भी वो दीप्तमान होती है। लेकिन चेयर जो होता है अदृप्तमान होती है, यानी ऑप्शन डी आपका सही जाएगा। चेयर जो है चमकदार वस्तु नहीं होती है। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका सही गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। अगला क्वेश्चन है, वो वस्तु जो स्वयं प्रकाश नहीं देती है या उत्सर्जित नहीं करती वो क्या कहलाती है? क्वेश्चन समझ में आया? वो वस्तु जो स्वयं प्रकाश नहीं देती है या उत्सर्जित नहीं करती है उसे हम क्या कहते हैं? The object that do do not give out or emit light of their own is called. The object that do not give out of emit light of their own is called. You know that question is very interesting. लेकिन हम ऑप्शन की तरफ बात करें तो ये कहता है चमकदार, उसे कहते हैं, या बी कहता है गैर चमकदार, सी कहता है पारदर्शी अपारदर्शी, डी कह रहा है पारदर्भासी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। तो वो वस्तु जो स्वयं प्रकाश नहीं देती है, उत्सर्जित नहीं करती है, उसको हम क्या कहते हैं? नॉन लुमिनस। नॉन लुमिनस का मतलब है दोस्तों गैर चमकदार, यानी ऑप्शन बी आपका सही है। ऑप्शन बी पे आप जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। अगला क्वेश्चन जो है वो पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आंशिक रूप से गुजर सकता है, वो पदार्थ जिनसे होकर प्रकाश आंशिक रूप से गुजर सकता है और जिनमें होकर वस्तु स्पष्ट रूप से नहीं देखी जा सकती। गुजर तो देखिए प्रकाश तो गुजर सकता है, लेकिन हमें वस्तु जो है क्लियर नज़र नहीं आएगी, उसको हम क्या कहते हैं? उसे समझ में आया? A substance through which light pa can pass or partly and things cannot be seen clearly through them are. The substance through which the light can pass or partially and things cannot be seen clear through them are. Option पे अगर नज़र करें तो क्या उसको हम पारदर्शी कहते हैं या बी अपारदर्शी कहते हैं या सी पारभासी कहते हैं, या इनमें से कुछ नहीं कहते हैं। तो देखा जाए क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है कि वो पदार्थ जिनमें से होकर प्रकाश आंशिक रूप से गुजरता है, यानी पूरी प्रकाश नहीं गुजरता है, आंशिक। आंशिक का मतलब होता है बहुत ही कम गुजरता हो और जो इसमें हम वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकते हैं। जैसे आपको एग्जाम्पल बता दूं कि आप एक कागज़ लीजिए, उसमें तेल लगा दीजिए, इसमें यह होगा कि प्रकाश तो कुछ गुजरेगा लेकिन वस्तु भी आपको स्पष्ट नहीं दिखाई देगा। तो कांच में अगर ऑयल लगा देते हो, उसको सुखा देते हो, तो इस तरह के चीज़ जो है बन जाती है। तो उसको हम किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम ट्रांसलूसेंट कहते हैं। ट्रांसलूसेंट का मतलब होता है दोस्तों पारभासी। तो पारभासी जो है सी ऑप्शन आपका सही है, सी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो, सी इज करेक्ट। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन पारदर्शी है या प्रकाश के इसके माध्यम से गुजरने की अनुमति देती है। आपके समक्ष जो ऑप्शन है उनमें से कौन जो है पारदर्शी है जो अपने अंदर से प्रकाश को जाने की अनुमति देती है। Question is very clear, which of the following are transparent are allow light to pass through it. Option देखें तो क्या उसे रबड़ कहते हैं, क्या ग्लास होती है, या सी तांबा है, या डी लकड़ी है। तो क्वेश्चन बिल्कुल साफ है कि निम्नलिखित में से कौन पारदर्शी है या प्रकाश को इसके माध्यम से गुजरने की अनुमति देती है। क्या रबड़ में प्रकाश गुजर सकती है, क्या ग्लास में गुजरती है कि तांबा में गुजरेगी या लकड़ी में। तो यहाँ क्वेश्चन बिल्कुल साफ है। और मैं बता दूं आपका, आप ग्लास से जो है प्रकाश गुजर सकती है, यानी का देखिए कांच जो होती है, कांच की गिलास दीजिए और प्रकाश मारिए तो प्रकाश गुजर सकती है। तो इसका मतलब ऑप्शन बी आपका सही है, ऑप्शन बी के साथ आप जा सकती हो, तो जो काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी ग्लास यहाँ पर सही है।
दोस्तों, हमने यहाँ पर जो भी क्वेश्चन किया है, सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है और एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस के अंतर्गत है तो बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है और एग्जाम व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपको याद रखने के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो जितना हो सके इसको लिखिए, समझिए और जो है इसको दूसरे बच्चों से शेयर भी कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। और आपको पता है कि आपके लिए अगर Tripan study centre ऐसा करता है तो आपका भी कुछ फ़र्ज़ बनता है कि आप जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। देखिए दोस्तों, कहते हैं ना कि जो चीज़ अच्छे नहीं लगते लोग उसको आलोचना भी करते हैं, गलत भी कहते हैं, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कहते हैं जो चीज़ आपको समझ में आ जाए वही सच्चा ज्ञान है, और जो बातें आपको समझ ना आए उस ज्ञान का कोई अर्थ नहीं रह जाता है। और आपके लिए Tripan study centre इसलिए यहाँ पर छठी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए लाया है सारे एमसीक्यू, क्योंकि आजकल तो पता ही होगा कि एमसीक्यू की एक एक नदियाँ चल रही है, तो एमसीक्यू आपके लिए महत्वपूर्ण बन जाता है। और और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी रहता है कि Tripan सेंटर ये एमसीक्यू बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण लाता है, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण बनता है। तो जितना हो सके आप इसको शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है। आप सोच रहे होंगे कि Tripan सेंटर छठवीं क्लास के बच्चों के लिए बना दिया वीडियो, कहानी खत्म, हम तो अगली बार कहीं और जाएंगे। ऐसा नहीं है दोस्तों, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। Tripan study centre six class से लेके एमए तक के बच्चों के लिए अगर सर यहाँ पर सारी वीडियो आपको दिखेंगी। एक बार जो यहाँ पर आ जाता है उसको दोबारा जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर सारे जो है इसी प्रकार समझाए गए हैं, इसी प्रकार के सारी वीडियो जो है प्लेलिस्ट पे आपको मिल जाती हैं। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ, अगर पहली बार मेरे वीडियो पर आए हो, मेरे वीडियो देख रहे हो, चैनल पे आए हो और पहली बार समझ रहे हो, अगर समझ आ रही है, मैं हमेशा ये बात बोलता हूँ, अगर समझ आ रही है तो सोचना नहीं होता है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना होता है। और चलो सब्सक्राइब कैसे होता है, जो सब्सक्राइब आपको तो पढ़े लिखे हो ही, सब्सक्राइब जो दिख रहा है उसको दबाइए और Tripan study centre के साथ जुड़ जाइए।